Hello students, welcome to MOS classes. आज हम 7th class Math and CRT के chapter number 2 की exercise 2.5 के question number 6 के first से लेकर fifth part तक सोन करेंगे. Sixth question में कहा गया students, Write the place value of 2 in the following decimal numbers. इसका मतलब ये है students, के इस question में जितने भी parts हमें given है, उनमें हमें decimal numbers दिये हुए हैं, और उन decimal numbers में हमें 2 की place value पता करनी है. सबसे पहले हम first part देखेंगे, first part में हमें दिया गया है 2.56, अब देखिए ये 2 कहा पर है, decimal के left में, और decimal के left में ये पहली digit है 2, तो decimal के left में जो पहली digit होती है students, इसकी place value होती है once, तो 2 की place value क्या होगी? once. अब हम second part देखते हैं, second part में हमें दिया गया है 21.37, तो सबसे पहले हम चेक करेंगे, कि ये 2 है ये कहा पर है, देखिए students, decimal के left में जो पहली digit है वो है one, और दूसरे number पे जो digit है वो है two, तो decimal के left में जो पहली digit होती है, इसकी place value होती है once, और जो दूसरे number पे digit होती है left में, इसकी place value होती है tens, तो यहाँ पर two की place value क्या होगी? tens. अब हम third part देखते हैं, third part में हमें दिया गया है 10.25, तो सबसे पहले हम चेक करेंगे, कि यहाँ पर two किस side में है, देखिए decimal के right में है, और decimal के right में जो पहली digit है वो two ही है, और याद रखेगा students, कि decimal के right में जो पहली digit होती है, इसकी place value होती है tenth, तो यहाँ पर two की place value होगी tenth, अब हम fourth part देखते हैं, fourth part में हमें दिया गया है 9.42, अब यहाँ पर देखिए जो two है, यह decimal के right में है, decimal के right में जो पहली digit है वो है four, और दूसरे number की जो digit है वो है two, याद रखेगा students, कि decimal के right में जो दूसरी digit होती है, इसकी place value होती है hundred, तो यहाँ पर two की place value होगी hundred, अब हम fifth part करेंगे, fifth part में हमें दिया गया है 63.352, तो सबसे पहले हम चेक करेंगे students, कि जो two है ये decimal की किस साइड में है, देखिए two decimal के right में है, decimal के right में पहली digit है three, दूसरे number पे digit है five, और तीसरे number पे digit है two, याद रखेगा students, कि decimal के right में जो तीसरे number की digit होती है, इसकी place value होती है thousand, तो यहाँ पर two की place value होगी thousand, I hope students आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है, तो इससे like, share और subscribe कीजिए, Thank you.